हेलो एवरीवन, नमस्ते, जय हिंद, जय भारत, जय UTTARAKHAND। Friend, this is Rahul Rawat and once again I heartily welcome to all of you in this channel. आज का जो हमारा खास वीडियो है UTTARAKHAND OPEN UNIVERSITY के रिजल्ट के बारे में होने वाला है। तो अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ में पास से बने नोटिफिकेशन बेल आइकन को जरूर हिट कीजिएगा, बिकॉज इस तरीके का कंटेंट और इस तरीके का वीडियो सर्वप्रथम आपको हमारे चैनल पर देखने को मिलता है। आप सभी लोग जानते हैं कि UTTARAKHAND OPEN UNIVERSITY के अंतर्गत under graduate course, post graduate course, certificate और डिप्लोमा कोर्स के रिजल्ट ऑनगोइंग प्रोसेसिंग में है। काफ़ी सारे, अ, कोर्सेज के रिजल्ट डिक्लेयर कर दिए गए हैं और काफ़ी सारे ऐसे कोर्सेज हैं जिनके रिजल्ट अभी पेंडिंग है। तो आप भी आज तक की वीडियो में जितने सारे मैंने रिजल्ट के बारे में पब्लिश करे हैं, आप सभी लोगों का मुझे काफ़ी अच्छा रिस्पांस देखने को मिला है। और आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में अभी तक के कितने सारे रिजल्ट जो डिक्लेयर किए गए हैं उसके बारे में होने वाला है और जो लेटेस्ट रिजल्ट अनाउंसमेंट किए गए हैं हाल फिलहाल में रिसेंटली में, वो भी डिस्कशन करने वाले हैं। So do watch the video till the end if you have so many doubts about UTTARAKHAND OPEN UNIVERSITY result. So I guarantee you and I assure you it's going to be clear. So first let me take you to the official website and discuss how you will check out your result. So let's go.
In order to get your result in an easy way, you have to follow some instruction. First of all, uh, you have to visit UTTARAKHAND OPEN UNIVERSITY official website, that is www.uou.ac.in. After this, you have to simply scroll down and click, uh, click on download result July August exam 2023. After clicking on the link, the official portal of the result will be open with you, and next the basic detail asked from you here. After entering that, you can check out your result. So first let me tell you about the latest, uh, result. First examination आपको यहाँ से रेगुलर ही सिलेक्ट करना होगा। पहले मैं मेनली उन रिजल्ट पर फोकस करूँगा, uh, जो लास्ट अभी रिसेंटली में अपडेट किए गए हैं। आफ्टर दैट ओवरऑल रिजल्ट हम लोग डिस्कशन करेंगे। ऑलराइट, सेशन यहाँ से आप लोगों को जनवरी 2023 सेलेक्ट करना होगा। यहाँ पे आप लोग चेकआउट करेंगे जो रिसेंट में रिजल्ट अपडेट किए गए हैं उनकी लिस्ट आप लोगों के सामने आ जाएगी। यहाँ पर जो सबसे पहले लेटेस्ट रिजल्ट अपडेट किया गया है वो आई थिंक आज ही की डेट में अपडेट किया गया है, M S C B O T 21 का। Yes, absolutely right, M S C botany 2021 21 programme में फोर्थ सेमेस्टर का रिजल्ट अभी रिसेंटली में डिक्लेयर किया गया है। और बाकी वैसे अन्य कोर्सेज के भी जैसे रिजल्ट डिक्लेयर किए जाएंगे वो भी आपको आगे जानकारी मिल जाएगा हमारे चैनल पर। इसके अलावा काफ़ी सारे ऐसे डिफरेंट डिफरेंट कोर्सेज हैं जिनके रिजल्ट शायद में भी अपडेट किए गए हों। यहाँ पर भी देखिए आप लोग ये चेकआउट कर सकते हैं। इसके अलावा जो नेक्स्ट रिजल्ट मैं यहाँ से आप लोगों के साथ डिस्कशन करूंगा लेटेस्ट वाला, वो आप लोगों को देखने को मिलेगा bachelor of arts with geography B A G 21 का result first year and second year का ये रिजल्ट अपडेट किया गया है। उसके अलावा bachelor of arts with mathematics का रिजल्ट भी अपडेट कर दिया गया है first year and second year का। तो काफ़ी सारे स्टूडेंट को क्वेश्चन आ रहे थे इस बारे में bachelor of arts with mathematics का and bachelor of arts with geography का। तो आप लोगों के result first and second year का रिजल्ट डिक्लेयर कर दिए गए हैं।
इसके अलावा आप लोग जानते हैं बी ए ट्वेंटी वन कोर्स में जिसमें कि most of the student enrolled रहते हैं और सबसे ज़्यादा स्टूडेंटों की जो संख्या है अभी हाल फिलहाल में वो B A twenty one course and B A seventeen course में ही रही थी। इसमें first year and second year and final year का रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया गया था, बैक का भी, मेन का भी और इम्प्रूवमेंट का भी। इसके अलावा bachelor of arts with geography and mathematics का रिजल्ट भी डिक्लेयर कर दिया गया है और ये देखिए फर्स्ट ईयर का रिजल्ट डिक्लेयर किया गया है। जस्ट बिकॉज ऑफ ये कुछ ऐसे न्यू कोर्सेज इनरोल यूनिवर्सिटी ने कंडक्ट करवाए थे यूनिवर्सिटी के अंतर्गत, अ, इनमें अभी first year and second year के स्टूडेंट ही इनरोल्ड थे क्योंकि ये नए कोर्सेज थे इसके अकॉर्डिंग। इसके अलावा बैचलर ऑफ आर्ट्स मैथमेटिक्स का रिजल्ट मैंने आप लोगों के साथ शेयर कर दिया। बैचलर ऑफ आर्ट्स मैथमेटिक्स 21 का भी रिजल्ट अपडेट कर दिया गया है फर्स्ट एंड सेकेंड ईयर का। बीकॉम का रिजल्ट पहले डिक्लेयर कर दिया गया, हालांकि इसमें BSc I think result single subject का ही रिलीज़ किया गया है, बाकी अन्य जैसे अपडेट किया जाता है वो भी आप लोगों के साथ जानकारी शेयर किया जाएगा। इसके अलावा ओवरऑल रिजल्ट की बात करें तो आप यहाँ से, अ, लिस्ट दिया गया है B A seventeen, B A twenty one, B A G seventeen, B A G twenty one and B A G M twenty one, B A M seventeen, B A M twenty one, B A Y seventeen twenty one, B com seventeen twenty one, B S C seventeen eighteen single subject and D P G, D V K, D V S twenty one, D Y S twenty one, M A E C, M A E D, M E L, M A H I, Hindi literature, master of public administration, M A P S, political science, M A P S Y eighteen, master of arts psychology, M A S L and M A S O, M A Y, M com and M S C M T का रिजल्ट डिक्लेयर किया गया है। जनवरी 2023 में आपके पास स्क्रीन पर कोर्सेज़ की लिस्ट दिया गया है जिनके रिजल्ट पहले ही ओवरऑल अपडेट कर दिए गए हैं और उसकी जो वीडियोज़ हैं हमने अपने चैनल पर प्रदर्शित कर दिया था। सो जिन भी कैंडिडेट्स ने वो वीडियो वॉच नहीं करी है तो पर्टिकुलर हमारे चैनल पर UOU प्लेलिस्ट बना रखी है पर्टिकुलर मंथ में, जिस भी मंथ और जिस भी डेट के अंतर्गत वो रिजल्ट आप लोगों के अपडेट किए गए हैं तो वो आप लोग प्लेलिस्ट से भी जाके चेकआउट कर सकते हैं। ऑल राइट, देखिए यहाँ पर आप लोगों को जो अपडेट है वो एमएससी जियो इन्फॉर्मेटिक्स के रिजल्ट अपडेट कर दिए गए थे 21-20 का, एंड इन्वायरमेंटल साइंस का पहले ही रिलीज़ कर दिया गया था, सिक्योरिटी साइबर सिक्योरिटी में भी पहले रिलीज़ कर दिया गया था, एंड बॉटनी वाला मैंने आप लोगों के साथ पहले शेयर कर दिया। बाकी जैसे अन्य रिजल्ट आते हैं वो भी आप लोगों के साथ जानकारी शेयर कर दिया जाएगा। बैक पेपर भी यहाँ से जनवरी 2023 में आप लोग डिटेल चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पर आपके पास प्रोग्राम मेंशन किए गए हैं, स्क्रीन पर जो भी आपका पर्टिकुलर प्रोग्राम है आपको डिस्प्ले किया गया है, आप पर्टिकुलर प्रोग्राम वाइज अपना रिजल्ट चेकआउट कर सकते हैं। अगर आपको वेबसाइट से, अ, रिजल्ट चेकआउट करने में प्रॉब्लम हो रही है तो आप स्टूडेंट वन व्यू पोर्टल से भी अपना रिजल्ट एक्सेस कर सकते हैं। और जिन स्टूडेंटों के रिजल्ट डिक्लेयर किए गए हैं और अगर आपके MARKS में इश्यू हैं तो उसके रिलेटेड भी हमने अपने चैनल पर वीडियो पब्लिश कर रखा है। आप उस वीडियो के थ्रू अपना रिजल्ट किस तरीके से करेक्शन करवा सकते हैं उसमें पूरी प्रोसेस प्रक्रिया बताई गई है, आप उस वीडियो को चेकआउट कर सकते हैं, लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। इसके अलावा मैंने ये बात करूँगा यहाँ पर इम्प्रूवमेंट पेपर की, और मैंने सेलेक्ट करा जनवरी 2023। यहाँ पर आपके पास इम्प्रूवमेंट पेपर की भी लिस्ट दिया गया है। आप अप-, जो भी आपका कोर्स है अपने कोर्स के अकॉर्डिंग आप लोग अपना रिजल्ट चेकआउट कर सकते हैं वेबसाइट से।
इसके अलावा UTTARAKHAND OPEN UNIVERSITY में रिसेंटली काउंसलिंग शेड्यूल रिलीज़ किया गया है C S and I T U G P G के लिए। इसके लिए देखिए यहाँ पर B C A and master course की डिटेल दिया गया है C S and I T field के स्टूडेंट्स के लिए। तो फर्स्ट बी सी ए कोर्स के बारे में जानकारी दिया गया है और उसका पी डी एफ भी मैंने अपने ऑफिशियल टेलीग्राम ग्रुप पर शेयर कर दिया है। जिन भी कैंडिडेट्स ने ज्वाइन नहीं करा हमारा टेलीग्राम ग्रुप, आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक यहाँ पर दिया गया है वर्चुअल लैब के बारे में। इसके अलावा इसी तरीके से आप मास्टर कोर्स, पीजी कोर्स के जितने सारे स्टूडेंट हैं C S and I T वाले वो को, और डिप्लोमा कोर्स के जो स्टूडेंट हैं वो भी आप लोग अपना टाइम स्केड्यूल चेकआउट कर सकते हैं। लिंक यहाँ पर दिया गया वर्चुअल लैब का।
So guys, that's it in this video, and if you think and if you really enjoy the video, then don't forget to subscribe the channel and press the notification bell icon. I will see you into the another video. Till then, bye bye. Take care of yourself and your family. Thank you. Thank you for watching this video.